नमस्कार, आदाब, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। डीयू खोलने की मांग को लेकर छात्र छात्राओं की 48 घंटे की भूख हड़ताल, पुलिस ने हिरासत में लिया। हरियाणा खट्टर सरकार के खिलाफ विपक्ष के अविश्वास प्रस्ताव के समर्थन में किसानों ने भी की मोर्चाबंदी, सत्ता पक्ष के विधायकों को ज्ञापन सौंपे। दिल्ली सरकार के अस्पतालों में मुफ्त कोविड टीके के लिए बजट में 50 करोड़ रुपए आवंटित। कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में 15,388 नए मामले, बावन दिनों में 2.3 करोड़ लोगों को लगी वैक्सीन। सबसे पहले आपको ले चलते हैं एक बड़ी खबर की तरफ। उत्तराखंड बीजेपी सरकार में बड़ा फेरबदल हुआ है। मुख्यमंत्री Trivendra Singh Rawat ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने मंगलवार शाम करीब 4 बजे के बाद राजभवन जाकर राज्यपाल बेबी रानी मौर्य को अपना इस्तीफा सौंपा। रावत को लेकर बीजेपी के भीतर काफी समय से विरोध बढ़ता नजर आ रहा था। पिछले कुछ दिनों से राज्य में नेतृत्व परिवर्तन की अटकलें तेज थी। इसी के चलते उन्हें सोमवार को अचानक दिल्ली तलब कर लिया गया था। दिल्ली से लौटकर उन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया। अब बुधवार सुबह बीजेपी विधायक दल की बैठक होगी, जिसके बाद नए मुख्यमंत्री के नाम की घोषणा की जाएगी। महिला दिवस 8 मार्च के दिन दिल्ली विश्वविद्यालय में आयोजित एक कार्यक्रम में जिस तरह से गुंडा तत्वों का हमला हुआ, वह अपने आप में काफी गंभीर है। इस दौरान मजदूर अधिकारों को लेकर लड़ने वाली कार्यकर्ता नवदीप कौर पर भी हमला हुआ था। आरोप है कि इस हमले के पीछे ABVP से जुड़े कार्यकर्ताओं का हाथ था। इस हमले से न डरते हुए नई सुबह यानी आज मंगलवार नौ मार्च को फिर से छात्र छात्राएँ अपने विश्वविद्यालय को खोलने के लिए भूख हड़ताल करने के लिए आर्ट्स फैकल्टी पहुंच गए, लेकिन दिल्ली पुलिस ने छात्रों को हिरासत में ले लिया। उसके बाद भी इन छात्रों ने अपना विरोध जारी रखा और हिरासत में ही भूख हड़ताल जारी रखी। SFI यानी स्टूडेंट फेडरेशन ऑफ इंडिया के दिल्ली राज्य अध्यक्ष सुमित कटारिया के मुताबिक उन्हें और अनेक साथ 17 अन्य छात्रों को हिरासत में लेकर पुलिस उपायुक्त के ऑफिस ले जाया गया, जिसमें महिला छात्र भी शामिल थी। इन्हें बस में भरकर पुलिस ले गई। खबर लिखे जाने तक इन्हें छोड़ा नहीं गया था। आपको बता दें कि वाम छात्र संगठनों SFI, आयसा, केवाईएस, पिंजरा तोड़, 50, बीएससीएम सहित अन्य कई संगठनों ने डीयू को खोलने की मांग को लेकर भूख हड़ताल करने का आह्वान किया था। इन छात्र संगठनों का कहना है, सरकार कोरोना के नाम पर गरीब छात्रों से उनका पढ़ाई का हक छीन रही है। जब देश में सब कुछ खुल गया है, बड़ी-बड़ी चुनावी रैली हो रही है, तो ऐसे में कैंपस को क्यों बंद कर रखा गया है।
भारतीय जनता पार्टी की उत्तराखंड सरकार अपने ही विधायकों को असंतोष से जूझ रही है, तो विपक्ष और किसान उसकी हरियाणा की सरकार की घेराबंदी कर रही है। जी हां, हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाली गठबंधन सरकार के खिलाफ विपक्ष 10 मार्च यानी बुधवार को अविश्वास प्रस्ताव ला रहा है। किसान भी यह सुनिश्चित करना चाहते हैं कि सत्तारूढ़ बीजेपी और जेजेपी व अन्य विधायक भी उनके साथ आकर खट्टर सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव के समर्थन में मतदान करें। 90 सदस्यीय हरियाणा विधानसभा में बीजेपी की 40 सीटें और जननायक जनता पार्टी यानी जेजेपी की 10 सीटें हैं और सरकार को 5 स्वतंत्र विधायकों का समर्थन हासिल है। अविश्वास प्रस्ताव के लिए समर्थन जुटाने के लिए भारतीय किसान यूनियन हरियाणा के नेता गुरनाम सिंह चाडूनी के आह्वान पर किसानों ने मंगलवार को अपने अपने निर्वाचन क्षेत्रों में विधायकों के घरों के बाहर विरोध प्रदर्शन करते हुए एक ज्ञापन सौंपा। इस ज्ञापन में विधायकों से कहा गया है कि आप अविश्वास प्रस्ताव पर बहस में सरकार के खिलाफ वोट करें। यही एकमात्र तरीका है जिससे जन विरोधी सरकारें एक महत्वपूर्ण सबक सीखेंगी। यदि आप सरकार के समर्थन में मतदान करते हैं तो इस निर्वाचन क्षेत्र में जनता आपको सबक सिखाने के लिए मजबूर होगी। किसानों की इस मोर्चाबंदी से सत्तारूढ़ बीजेपी में खलबली है और उसने अपने विधायकों को लेकर व्हिप जारी कर दिया है। दिल्ली सरकार ने मंगलवार को कहा कि राज्य सरकार के अस्पतालों में आगामी चरणों में भी लोगों को कोविड 19 का टीका मुफ्त में दिया जाएगा और इसके लिए वार्षिक बजट में 50 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। उप मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री Manish Sisodia ने उनहत्तर हजार करोड़ रुपए का बजट पेश करते हुए कहा कि स्वास्थ्य क्षेत्र के लिए नौ नौ हजार नौ सौ चौंतीस करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। मंत्री ने कहा कि आम आदमी निःशुल्क कोविड वैक्सीन की योजना के तहत 50 करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। सिसोदिया उप मुख्यमंत्री होने के साथ वित्त मंत्रालय का कामकाज भी संभाले हुए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार 9 मार्च को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 15,388 नए मामले सामने आए हैं और 77 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश में कोरोना से पीड़ित सोलह हजार पाँच सौ छियानवे मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में 1,285 मामले कम हुए हैं। देश में कुल मामलों की संख्या बढ़कर एक करोड़ बारह लाख चौवालीस हजार सात सौ छियासी हो गई है, जिनमें से संक्रमण के कारण अब तक एक लाख संतावन हजार नौ सौ तीस मरीजों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित छियानवे दशमलव नौ दो फीसदी यानी एक करोड़ आठ लाख निन्यानवे हजार तीन सौ चौरानवे मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक दशमलव छह छह फीसदी यानी एक लाख सत्तासी हजार चार सौ बासठ रह गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में अब तक कोरोना वैक्सीन की दो करोड़ तीस लाख आठ हजार सात सौ तैंतीस डोज दी जा चुकी है, जिनमें से बीस लाख उन्नीस हजार सात सौ तैंतीस वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है।
आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार कोरोना की पहचान के लिए अब तक बाईस करोड़ सत्ताईस लाख सोलह हजार सात सौ छियानवे सैंपलों की जांच की गई है, जिनमें से सात लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ पच्चीस सैंपलों की जांच पिछले 24 घंटों में हुई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।